हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है SOL Solutions। मैं चंदन कुमार हाजिर हूं आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज की इस नई वीडियो में हम बात करेंगे उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो सेकंड सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं, चाहे वो school of open learning SOL, NCWeb या फिर दिल्ली यूनिवर्सिटी के किसी भी रेगुलर कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं और उनके पास में भी ये प्रोग्राम का कोर्स है। तो आज की नई वीडियो उन सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये आप सभी के लिए क्लास नंबर वन रहने वाली है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स की डिमांड आ रही थी कि सर अगस्त में हमारे एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे, तो जिस तरीके से आपने अप्रैल और मई में फोर्थ और सिक्स सेमेस्टर के स्टूडेंट्स की एग्जाम्स की तैयारी कराई, ठीक हमारी भी तैयारी करा दीजिए। तो गाइस आप सभी के लिए ऑन डिमांड पर ये वीडियो हाजिर है। यहाँ पर हम इस वीडियो में होल सिलेबस आपका क्या क्या political science का syllabus है उसको discuss करेंगे, कौन कौन से चैप्टर पढ़ने, कौन कौन से पॉइंट पढ़ने, ये सब कुछ एक इंट्रोडक्शन क्लास को लेकर आप क्लास नंबर वन को लेकर इसको समझ सकते हो। और यहाँ पर 15 से 20 मिनट में आप सभी के लिए लेने वाला हूँ। इसके अंदर पूरा का पूरा जो आपका syllabus है उसको बहुत अच्छे तरीके से मैं discuss करने वाला हूं। तो चलिए, मेरा नाम है चंदन कुमार, ज्यादा देर ना करते हुए आज की अपनी इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात तो हमने आप सभी के लिए कुछ स्लाइड्स बनाई है और इन स्लाइड्स के थ्रू ही हम आप सभी को पूरा का पूरा पढ़ाने और समझाने वाले हैं। नाउ यहाँ पर सबसे पहली बात तो जो political science के स्टूडेंट्स हैं उन लोगों को ध्यान रखना, ये डिसिप्लिन जो सब्जेक्ट है आप सभी के political science में, भारतीय शासन व्यवस्था या भारतीय शासन एवं राजनीति, ये आपकी बुक का नाम है। इसमें टोटल अगर हम बात करें तो आठ यूनिट है, आठ यूनिट है। स्कूल और जो कॉलेजेस के चैप्टर्स होते हैं उसमें डिफरेंस होता है। स्कूल में आपके chapter one, chapter two, chapter three होते हैं, लेकिन कॉलेजेस के अंदर आप लोगों को यूनिट्स के थ्रू पढ़ना होता है। यूनिट के अंदर भी चैप्टर होते हैं। जैसे यहाँ पर देखेंगे आप, फर्स्ट यूनिट जो है इसके अंदर एक भी चैप्टर नहीं है, लेकिन जो सेकंड यूनिट है इसके अंदर दो चैप्टर दिए हुए, थर्ड यूनिट में तीन चैप्टर दिए हुए। तो ऐसे अगर आप लोग अपने पूरी आठ यूनिट को चेक करेंगे तो टोटल आप सभी के लिए तेरह चैप्टर बन जाते हैं। कहने के लिए आठ यूनिट्स है, पर आप लोगों के लिए कितने चैप्टर बन जाएंगे, ये आप लोगों के लिए तेरह चैप्टर्स बन जाते हैं। हर एक चैप्टर से मिनिमम, वैसे मैक्सिमम मैं आपको बता दूं तो चार क्वेश्चन ऐसे हैं जो इंपॉर्टेंट बनते हैं हर एक चैप्टर से। मिनिमम अगर आप दो क्वेश्चन भी लेके चलते हैं तो आप सभी अगर इसको इंटू करोगे तो आप लोग ये देखेंगे कि 26 क्वेश्चंस आप सभी के लिए एग्जाम्स के लिए। लेकिन मैं आप सभी के लिए इतना नहीं करवाऊंगा, मैं आप सभी को सिर्फ वही पढ़ाने वाला हूं जो आप सभी के एग्जाम से, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हम आप सभी को पंद्रह क्वेश्चन के करीब ऐसे बताएंगे जो आपके एग्जाम में बिल्कुल आएंगे ही आएंगे, जैसा कि पहले भी हुआ है। हम्म, अपने जो भी स्टूडेंट्स, जैसे हमने फोर्थ सेमेस्टर वालों को पढ़ाया था या सिक्स सेमेस्टर वालों को, तो उनको भी जो क्वेश्चन बताए थे वही एग्जाम में देखने को मिले। ठीक उसी तरीके से जो हम बताएंगे वही आप सभी को एग्जाम में देखने को मिलने वाले हैं। तो सबसे फर्स्ट यूनिट हम पहले हम discuss कर लेते हैं। इस फर्स्ट यूनिट का नाम है भारतीय राजनीति की प्रकृति।
के अध्ययन के उपागम। सबसे पहले उपागम आपको इसके अंदर समझना है, इस पूरी पूरी यूनिट को समझने के लिए। तो उपागम का मतलब क्या होता है? तो उपागम का मतलब होता है सोच, दृष्टिकोण। उपागम का मतलब क्या होता है? सोच या दृष्टिकोण। इस उपागम को को हम इंग्लिश में अप्रोच बोलते हैं। इस उपागम को हम इंग्लिश में अप्रोच बोलते हैं, यानी सोचने समझने का एक नजरिए के रूप में आप देखेंगे तो भारतीय शासन व्यवस्था तीन तरीके की हमें दिखाई देती है, एक उदारवाद, एक मार्क्सवाद और एक गांधीवाद। इन तीनों को आप सभी को अच्छे तरीके से discuss करना है इस वाली यूनिट के अंदर। तो हम एक एक के ऊपर सेपरेट वीडियो लेकर आएँगे। यहाँ पर भारतीय शासन का स्वरूप उदारवादी भी दिखता है। उदारवादी कौन लोग होते हैं मैं आप लोगों को जल्दी बताऊँगा। मार्क्सवादी कौन लोग होते हैं और गांधीवादी कौन लोग होते हैं और इनकी हिसाब से राज्य कैसा होना चाहिए या राज्य कैसा होता है, ये क्वेश्चन जो है आप सभी के एग्जाम में बनता है। सेकेंड यूनिट पे हम आ गए। सेकेंड यूनिट के अंदर आप सभी को भारतीय संविधान के आधारभूत तत्व, आधारभूत तत्व मतलब बेसिक स्ट्रक्चर किस तरीके से किन किन चीजों से मिला है। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वाले चैप्टर से बन जाता है कि भारतीय संविधान जो है उसके जो अंश है वो किस किस देश के संविधान से लिए गए हैं। जैसे अमेरिका के संविधान से, ब्रिटेन के संविधान से, फ्रांस के संविधान से, आयरलैंड के संविधान से, जर्मनी के संविधान से, इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, तो अलग-अलग देशों के संविधान से कुछ ना कुछ लिया गया है। तो कुछ आधारभूत तत्व, एक तो ये क्वेश्चन हो गया। दूसरा हो गया आधारभूत तत्व का मतलब इसमें संरचना वाला कॉन्सेप्ट भी आप सभी के एग्जाम में पूछा जाता है, जो कि केशवानंदन भारती मुकदमा के अंदर निकल कर आया था। तो ये वाला कॉन्सेप्ट आपको इसके अंदर पढ़ना होगा। ये दो कॉन्सेप्ट मेजरली आप सभी को पढ़ने हैं। यहाँ पर मैं अभी चैप्टर को discuss कर रहा हूँ, बाकी मैं आप सभी के लिए ऐसे जैसे आधारभूत तत्व वाला कॉन्सेप्ट है, ये चैप्टर्स के थ्रू भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। अच्छा, यहाँ पर हम अब थर्ड यूनिट के बारे में बात करेंगे। थर्ड यूनिट जो है ये गवर्निंग से रिलेट करती हुई है, जिसमें आपको तीन चीजें पढ़नी है। एक प्रधानमंत्री, तो इसमें सबसे पहले आप सभी को प्रधानमंत्री क्या है, प्रधानमंत्री की स्थिति और प्रधानमंत्री की शक्ति, आपको ये पढ़ना है। इसके बाद में संसद के दोनों सदन, एक लोकसभा उच्च सदन और एक निम्न सदन। आप सभी को पता है लोकसभा निम्न सदन है। लोकसभा कैसा सदन है, तो आप बोलोगे लोकसभा निम्न सदन है। और राज्यसभा कौन सा सदन है, तो बोलोगे राज्यसभा उच्च सदन है, उच्च सदन है। इसके अलावा जुडिशरी आपको न्यायपालिका पढ़ना है, न्यायपालिका में भी कई कॉन्सेप्ट है। संसद के अंदर आपको यह भी पढ़ना है कि कानून कैसे बनते हैं, इसके अलावा संविधान में संशोधन कैसे होता है, ये सारी की सारी चीजें आपको पढ़नी है। न्यायपालिका में तीन क्वेश्चन आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला न्यायपालिका की स्वतंत्रता क्यों आवश्यक है, इसके अलावा सेकंड पॉइंट जुडिशियल रिव्यू यानी न्यायिक पुनरावलोकन, और थर्ड क्वेश्चन आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है न्यायिक सक्रियता, जिसे जुडिशरी एक्टिविज्म बोलते हैं। तो ये तीनों के तीनों कॉन्सेप्ट आप सभी को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ रहे हैं, क्योंकि ये आपके एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं।
इसके बाद फोर्थ यूनिट पे हम आते हैं। फोर्थ यूनिट के अंदर आप सभी को discuss करना है भारत में शक्ति संरचना के संदर्भ में जाति। आपको जात पात, भारत की जो जातिवादी व्यवस्था है, आपको इसके बारे में वर्णन करना है और ये वाला इसके अंदर आप जाति पात की शक्ति संरचना के बारे में आप लोगों को बताना है। तो इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट मैं आप लोगों को ये कहूँगा कि आप इस वाले यूनिट को मत पढ़ना क्योंकि इससे क्वेश्चन कम आते हैं। आप प्रतिसत्ता को ज्यादा प्रायोरिटी देना क्योंकि प्रतिसत्ता एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। ये दोनों की दोनों यूनिट्स आप सभी इसको स्किप कर सकते हो और डायरेक्टली आप चाहो तो इसको पढ़ सकते हो क्योंकि आपको एग्जाम में सिर्फ और सिर्फ यहीं से क्वेश्चन देखने को मिलने वाला है। इसके अलावा ये वाली यूनिट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको चौथे से पांचवें क्वेश्चन में आपके एग्जाम में पक्का देखने को मिलेगा, जिसमें आपको सेकुलरवाद, सेकुलरवाद हम बोलते किसको है तो आपको ध्यान रखना है धर्मनिरपेक्ष, धर्मनिरपेक्ष, धर्मनिरपेक्षता को हम क्या बोलते हैं, सेकुलरवाद बोला जाता है। तो आप लोगों को ये ध्यान रखना है, एक तो या तो सांप्रदायिकता से या फिर आपसे आपके एग्जाम में सेकुलरवाद से, या फिर आप सभी के लिए पूछा जा सकता है कि भारत किस प्रकार से एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है, इसका वर्णन करें, या फिर भारतीय धर्मनिरपेक्षता मॉडल की आलोचना कीजिए, या फिर आपसे सांप्रदायिकता को बढ़ावा देने वाले कारण, ये सब क्वेश्चंस जो है आप सभी के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो ये वाला क्वेश्चन आप सभी को इसमें से जरूर प्रिपेयर करना है। इसके बाद में यूनिट नंबर सिक्स है, इसमें आप लोगों को भारत में पार्टी और पार्टी सिस्टम के बारे में पढ़ना है। तो भारत में पार्टी सिस्टम की बात करूं मैं तो भारत में कैसी व्यवस्था है, तो आपको ध्यान रखना है भारत में बहुदलीय व्यवस्था है। कैसी व्यवस्था है? बहुदलीय व्यवस्था है। बहुदलीय व्यवस्था में क्या होता है, जहां पर एक नहीं एक से ज्यादा पार्टियां होती है। जैसे चाइना की, चीन के अंदर बात करें तो चीन के अंदर क्या है, एक दलीय व्यवस्था है। चीन के अंदर क्या है, एक दलीय व्यवस्था है, ये चीन के बारे में। इसके अलावा अमेरिका के अंदर वाले बात करें तो वहां पर दो दलीय व्यवस्था, ये दो लिखा है, दो दलीय व्यवस्था, दो दलीय व्यवस्था अमेरिका के अंदर ये सिस्टम है। तो इसके अंदर भारत के अंदर आप लोगों को बताना होगा भारतीय राजनीति का जो दल पार्टी यानी पार्टी सिस्टम का क्या फेज रहा है, क्वेश्चन आपके एग्जाम से यहां से ये बनता है। इसके बाद में आप लोगों के लिए सेवन नंबर यूनिट ये है कि भाई स्वतंत्रता के बाद भारतीय जो राजनीति है उसमें नियोजन और नव उदारवाद, आपको 1991 की जो एल, आपको ध्यान रखना है LPG model, LPG model, liberalisation, privatisation और जी से ग्लोबलाइजेशन, आप सभी को इसको अच्छे तरीके से discuss करना है। आप सभी के एग्जाम में ये पूछा जाएगा। सो होपफुली आप सभी को ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आप सभी को लास्ट एक तो लॉन्ग क्वेश्चन में भी और शॉर्ट क्वेश्चन में भी आप सभी को यहाँ से क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा। तो क्वेश्चन ये बनेगा भारतीय समाज में सामाजिक आंदोलन या महिला आंदोलन से रिलेट करता हुआ क्वेश्चन। तो तीन यूनिट आप सभी के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें से मैं आप लोगों के लिए तीन यूनिट तो यहीं दिख गई और एक चौथी यूनिट आपको फर्स्ट वाली करनी है। आप अगर ये चार यूनिट भी बहुत अच्छे तरीके से करके चले गए, चार और एक पांच यूनिट।
तो आप सभी ध्यान रखना, आपको एग्जाम में अच्छे नंबर लाने से कोई नहीं रोक सकता, इस बात को आप सभी को ध्यान रखना है। इसके बाद में नाउ यहाँ पर हम बात कर लेते हैं, जैसे यहाँ पर ये discuss किया गया है कि इसके अंदर क्या क्या पढ़ना है, क्या क्या नहीं पढ़ना, तो आप ये सोल की बुक के अंदर से भी डाउनलोड करके देख सकते हैं। जैसे सेकंड यूनिट के अंदर आप सभी के लिए भारतीय संविधान में आधारभूत तत्व कौन कौन से हैं, इसके बारे में वर्णन किया गया है। इसके बाद में अगर हम बात करें आगे तो अगली थर्ड यूनिट जो है, इसमें सबसे पहले प्रधानमंत्री, जैसा कि हमने discuss किया था स्टार्टिंग में ही, प्रधानमंत्री के बाद में आपका नीचे आ जाता है संसदीय व्यवस्था, संसद के बारे में, तो संसद पढ़ना है, फिर आपको न्यायपालिका पढ़ना है, फिर आपको जातीय संघर्ष वाली यूनिट आप मत पढ़ना स्टार्टिंग में, जब आप लोगों को मैं बताऊंगा तब पढ़ना है। इसको भी आप फिलहाल के लिए जो इसकी अगली यूनिट है आप लोगों को ध्यान रखना है, यूनिट नंबर फोर फोर में आपको थर्ड लेसन से सत्ता पे इस पे ध्यान देना है। सत्ता की उत्पत्ति क्या है, सत्ता की विशेषता क्या है, सत्ता के उत्पन्न होने के क्या कारण है, इन सब चीजों को आप सभी को discuss करना है। इसके बाद में आप सभी को सेकुलरवाद, सेकुलरवाद क्या होता है, धर्मनिरपेक्षता जिसे हम बोलते हैं, इसके बारे में आप सभी को discuss करना है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आपको पढ़ना है। इसमें तीन चीजें हैं आप सभी के लिए। सबसे पहले इसका परिचय दिया गया, तो परिचय इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। सेकुलरवाद के ऊपर क्या बहस है, बहस को मतलब आर्ग्यूमेंट्स, यानी इसके भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है यानी ये, और भारतीय संविधान और सेकुलर राज्य, भारतीय संविधान सेकुलर राज्य है या नहीं, आप लोगों को यही चीज प्रिपेयर करनी है। सांप्रदायिकता के अंदर आप लोगों को ये पढ़ना है कि भाई औपनिवेशिक काल में सांप्रदायिकता के विकास के क्या कारण थे, भारत के अंदर सांप्रदायिकता को बढ़ावा देने वाले क्या क्या कारण है, सांप्रदायिकता और जो वैचारिक या विचारधारा, समुदायवाद, इसके बारे में आपसे पूछा जा सकता है। लेकिन दो क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है। पहला, सांप्रदायिकता की उत्पत्ति कैसे हुई है और भारत में सांप्रदायिकता को जो है बढ़ावा देने वाले क्या क्या कारण होने वाले हैं। इसके बाद में आप सभी को ये discuss करना है भारत में पार्टी सिस्टम। पार्टी सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और लेकिन ये आपको करवाया जाएगा, जो जो चीज आपको बताई जा रही है आप अभी फिलहाल वो वो चैप्टर करते चलेंगे। इसके साथ साथ यहाँ पर हम देखेंगे नियोजित विकास में आपको 1991 की जो पॉलिसी है भारत की, एलपीजी जो मॉडल है, इसको आप सभी को अच्छी तरीके से discuss करना है। और अंत में लास्ट में हम कहें तो भारत में जो सामाजिक आंदोलन है इसके बारे में आप सभी को बिल्कुल डीप से discuss करना है। तो फाइनली लास्टली अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई, क्योंकि मैंने आप लोगों का ज्यादा समय नहीं लिया और आप लोगों का क्या क्या सिलेबस है, कितना कितना क्या क्या पढ़ना है, क्या क्या इंपॉर्टेंट है, ये सब कुछ हमने discuss कर दिया आप सभी के सामने। अगर आप लोग चाहते हैं कि इसी प्रकार से आप सभी के लिए वीडियो आती रहे तो आप इस वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं आप सभी से अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। फॉर मोर वीडियो आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी के लिए वेरियस इंपॉर्टेंट लिंक्स दिए गए हैं, जिसके अंदर हम सभी को आप सभी Instagram पर, इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा आप सभी चाहे तो हमें ट्विटर पे फॉलो कर सकते हैं। आप सभी चाहे तो अपनी पर्सनल कोई भी क्वेरी है आप हमें शेयर करना चाहे तो शेयर कर सकते हैं। बाकी ये आपकी स्क्रीन पर हमारा कॉन्टैक्ट नंबर शो हो रहा है, इस कॉन्टैक्ट नंबर के थ्रू आप हमसे जुड़ना चाहे तो आप हमसे जुड़ भी सकते हैं। चलिए ज्यादा देर न करते हुए आज की अपनी इस वीडियो को हम यहीं विराम देते हैं। मिलते हैं आप सभी से अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।